नमस्कार, Bharata First में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं भारतीय समाचार। सबसे पहले बात करते हैं नीति आयोग की एसडीजी रैंकिंग की रिपोर्ट के बारे में। भारत सरकार के थिंक टैंक नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्यों पर अपनी तीसरी रिपोर्ट जारी कर दी है। केरल ने एक बार फिर इस रिपोर्ट में पहला स्थान हासिल किया है, जबकि बिहार सबसे निचले पायदान पर है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स नाम की इस रिपोर्ट में राज्यों और संघ प्रशासित क्षेत्रों की सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय स्थिति पर प्रदर्शन का आकलन किया जाता है। कमला हैरिस ने भारत के लिए अमेरिकी टीकों पर पीएम मोदी को फोन किया। विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर के वॉशिंगटन डीसी में बाइडेन प्रशासन के प्रमुख अधिकारियों से मिलने के कुछ दिनों बाद अमेरिका ने गुरुवार को घोषणा की कि वह वैश्विक वैक्सीन साझा करने की रणनीति के तहत भारत को Covid 19 टीके वितरित करेगा। उपराष्ट्रपति हैरिस ने भारत सहित अन्य देशों को टीके उपलब्ध कराने की वॉशिंगटन की योजना के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से फोन पर बात की। इस कदम से पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया सहित वैक्सीन निर्माताओं के लिए कच्चे माल की आपूर्ति में आसानी होने की उम्मीद है। Alappaan Bandopadhyay का केंद्र को जवाब। 28 मई को कलाईकुंडा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयोजित एक चक्रवात समीक्षा बैठक में शामिल नहीं होने के लिए कारण बताओ नोटिस के जवाब में पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्य सचिव Alappaan Bandopadhyay ने केंद्र सरकार को बताया कि उन्हें चक्रवात से प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करना था और वे मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के आदेश का पालन कर रहे थे। इस बीच मुख्य सचिव हरिकृष्ण द्विवेदी ने भी केंद्र को पत्र लिखकर बताया कि बंदोपाध्याय बैठक के लिए 15 मिनट शेष रहने पर क्यों पहुंचे और तुरंत क्यों चले गए। और अब बात करते हैं सेना प्रमुख के बड़े बयान के बारे में। यह स्पष्ट करते हुए कि भारत के साथ संबंध सुधारने की जिम्मेदारी Pakistan पर है, सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने गुरुवार को कहा कि संघर्ष विराम जारी है। घुसपैठ को रोकने जैसे कदम दोनों देशों के बीच विश्वास बनाने में मदद करेंगे। उन्होंने कहा कि Pakistan के साथ नियंत्रण रेखा पर संघर्ष विराम की अवधि पड़ोसी देश की कार्रवाइयों पर निर्भर करती है। साथ ही यह भी कहा कि भारत की तैयारियों में कोई ढील नहीं दी जाएगी क्योंकि सीमा पर आतंकवाद का ढांचा बरकरार है। और अंत में Monsoon ने दो दिन की देरी से केरल में दस्तक दी। दक्षिण पश्चिमी Monsoon केरल पहुंच गया है। मौसम विभाग ने गुरुवार को इसकी पुष्टि कर दी है। केरल में Monsoon के एक June को पहुंचने की सामान्य तारीख है। बीते छह साल में यह तीसरी बार है जब Monsoon देर से आया है। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए Bharata First.